अभ्यास का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित बीजीय व्यंजकों के सभी पदों को लिखिए। यहाँ पे बीजीय व्यंजक दिए गए हैं, इनके सभी पदों को लिखना है। तो पहला है थ्री एक्स माइनस सात वाई प्लस नौ, इसमें तीन पद हैं, तीनों को लिखना है। तो थ्री एक्स पहला पद है, थ्री एक्स दूसरा पद है माइनस सात वाई, आपको चिन्ह सहित लिखना है, और तीसरा है प्लस नौ, प्लस दिखाया नहीं जाता। तो इस तरह से इसके तीनों पद ये, ये और ये हैं। चलिए अगला वाला, इसमें कितने पद हैं? इसमें भी तीन पद हैं। तो एक है दो ए स्क्वायर, दूसरा है पांच ए और तीसरा है माइनस थ्री बी स्क्वायर। तो पहला वाला प्रश्न हो गया। अब आइए दूसरा वाला हल करते हैं। निम्नांकित में x के गुणांक बताइए। यहाँ पे चार प्रश्न दिए गए हैं, यहाँ पे हमें x का गुणांक बताना है। जैसे पहला वाला थ्री एक्स में x का गुणांक क्या है, यानी x में किससे गुणा किया गया है, तो x को छोड़ करके बाकी जो बचा तीन बचा, इसमें तीन से गुणा किया गया है तो x का गुणांक तीन हो गया। यहाँ पे x को छोड़ करके किससे गुणा किया गया है, minus A square, minus A square. यहाँ पे x को छोड़ करके क्या बचा, पांच वाई स्क्वायर, पांच वाई स्क्वायर। यहाँ पे x को छोड़ करके तो माइनस पी क्यू। तो इस तरह से दूसरा प्रश्न हल हो गया। अब आइए अगला प्रश्न हल करते हैं। तीसरा प्रश्न है, निम्नांकित में सजातीय पद छांटिए। यहाँ पे चार प्रश्न दिए गए हैं, चारों में हमें सजातीय पद को छांटना है। सजातीय का मतलब होता है समान पद और एक होता है विजातीय पद यानी असमान पद। तो हमें यहाँ पे सजातीय पदों को छांटना है। सजातीय पद उन्हें कहते हैं जिनके बीजीय गुणनखंड एक जैसे हों, अर्थात जो पद दिए गए हों उनमें अक्षर एक जैसे हों, चर एक जैसे हों। जैसे यहाँ पे देखिए, पहला वाले में ए स्क्वायर है और कहीं पे ए स्क्वायर, तो यहाँ पे ए स्क्वायर है, तो ये दोनों सजातीय हो गए, जबकि ये और ये विजातीय हैं। अब दूसरे वाले में देखते हैं, यहाँ पे एक्स वाई, हमें ना तो संख्या से मतलब है और ना तो उसके चिन्ह से मतलब है, हमें यहाँ सिर्फ चर से मतलब है। तो यहाँ एक्स वाई है और कहीं पे यहाँ पे है, तो ये दोनों आपस में सजातीय हैं, जबकि ये और ये विजातीय हैं। चलिए तीसरा वाले में देखते हैं, सी ए बी स्क्वायर और कहीं पे सी ए स्क्वायर बी, तो ये तो विजातीय हो गया।
सी ए बी स्क्वायर तो सी ए बी स्क्वायर और यहाँ पे सी ए बी स्क्वायर भले आगे पीछे करके हैं, लेकिन वही अक्षर हैं, वही चर दोनों में है। और ये सी ए बी स्क्वायर, ये तीनों सजातीय हैं, जबकि ये और ये विजातीय हैं। अब आइए चौथा वाले में देखते हैं। एम स्क्वायर एन, हमें यहाँ संख्या से नहीं मतलब है और ना तो उसके चिन्ह से। एम स्क्वायर एन और कहीं पे यहाँ पे, तो ये दोनों सजातीय हो गए। और कहीं पे देखते हैं एम स्क्वायर एन, ये भी सजातीय है। एम स्क्वायर एन, ये एन का स्क्वायर है तो ये भी जातीय है। एम स्क्वायर एन, ये भी सजातीय है। तो इस तरह से तीसरा प्रश्न हल हो गया। अब आइए अगला प्रश्न हल करते हैं। चौथा प्रश्न है, सरल कीजिए। इसमें तीन प्रश्न हैं, सभी को एक एक करके हल करेंगे। पहला प्रश्न है, ब्रैकेट में x माइनस दो वाई प्लस ब्रैकेट में three y minus x minus bracket में थ्री एक्स माइनस दो वाई। यहाँ हम ब्रैकेट खोलेंगे, उसके बाद सरल कर लेंगे। तो चलिए ब्रैकेट खोलेंगे, यहाँ पहला वाला ब्रैकेट हटाएंगे तो इसके आगे कोई चिन्ह नहीं है, ना तो कोई संख्या है, तो ऐसे इसको उतार लेंगे, x माइनस दो वाई। यहाँ इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो उसके आगे प्लस चिन्ह है, तो ब्रैकेट के अंदर के जो पद हैं सबके चिन्ह वही रहेंगे, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये प्लस थ्री वाई है तो प्लस थ्री वाई रहेगा, ये माइनस एक्स है तो माइनस एक्स ही रहेगा। अब आइए यहाँ पे माइनस से ब्रैकेट खोलते हैं तो अंदर के जो पद हैं सबके चिन्ह बदल जाएंगे। जब प्लस से खोलेंगे तब तो वही रहेंगे और जब माइनस से खोलेंगे तो सभी पदों के चिन्ह बदल जाते हैं। तो थ्री एक्स यहाँ पे प्लस में था, ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स, और माइनस दो वाई ये माइनस में था तो हो जाएगा प्लस दो वाई। अब चलिए हम सरल करते हैं। तो यहाँ पे उससे पहले काट देते हैं माइनस दो वाई और ये प्लस दो वाई कट गया, ये माइनस एक्स और ये प्लस एक्स कट गया। इस प्रकार हमारे पास बचा three y minus three x, three y minus three x. तो यही उत्तर है। अब आइए अगला प्रश्न। दूसरा प्रश्न है three m n square minus bracket में पांच m square n square plus bracket में माइनस सात m n square minus bracket में दो एम स्क्वायर एन स्क्वायर। यहाँ पे सबसे पहले हम ब्रैकेट हटाएंगे। प्लस से जब ब्रैकेट खोलेंगे तो ब्रैकेट के अंदर के जो पद हैं उनके चिन्ह वही रहेंगे, जबकि जब माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे तो सभी पदों के चिन्ह बदल जाएंगे। तो चलिए यहाँ ये तो ब्रैकेट में नहीं है तो इसको ऐसे लिखेंगे थ्री एम एन स्क्वायर, यहाँ माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे, इसका चिन्ह प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस पांच एम स्क्वायर एन स्क्वायर। यहाँ प्लस से ब्रैकेट खोलेंगे तो इसका चिन्ह जो है वही रहेगा, माइनस सात एम एन स्क्वायर। यहाँ माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा, प्लस था तो माइनस हो जाएगा, माइनस दो एम स्क्वायर एन स्क्वायर। अब यहाँ पे आप सजातीय ढूंढिए, जो सजातीय हैं वही जुड़ेंगे घटेंगे। तो इस प्रकार से ये एम एन स्क्वायर और कहाँ पे है एम एन स्क्वायर, ये और ये दोनों सजातीय हैं। तो ये माइनस सात है और ये प्लस तीन है, तो माइनस सात प्लस तीन बराबर होगा माइनस चार, माइनस चार एम एन स्क्वायर। उसी प्रकार ये वाला पद और ये वाला पद सजातीय हैं, तो माइनस पांच और ये माइनस दो हो जाएगा माइनस सात एम स्क्वायर एन स्क्वायर। इस प्रकार से यही आपका उत्तर है। अब आइए अगला प्रश्न, चौथा का तीसरा प्रश्न है। इस प्रश्न को हल करेंगे। सबसे पहले हम छोटा ब्रैकेट हटाएंगे, तो छोटे ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे जो सजातीय हैं उनको जोड़ेंगे और घटाएंगे। तो यहाँ सब विजातीय हैं, ना तो जुड़ेंगे ना तो घटेंगे। तो हम क्या करेंगे, माइनस से ब्रैकेट खोल करके और ब्रैकेट हटा देते हैं, बाकी सबको वैसे उतार लेते हैं। तो चलिए उतारते हैं। पंद्रह एक्स माइनस बड़ा ब्रैकेट आठ x cube plus three x square minus मझला ब्रैकेट आठ एक्स स्क्वायर। यहां माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे, अंदर के जो पद हैं सबके चिन्ह बदल जाएंगे, तो माइनस चार हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस दो एक्स और माइनस एक्स क्यूब था तो ये प्लस एक्स क्यूब हो जाएगा। तो छोटा ब्रैकेट खत्म और ये माइनस पांच एक्स क्यूब यहां पे बचा, तो माइनस पांच एक्स क्यूब मझला ब्रैकेट बंद और ये माइनस दो एक्स बड़ा ब्रैकेट बंद। अब इस मझले ब्रैकेट को हटाएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे जो सजातीय है उनको जोड़ और घटा लेते हैं। एक्स क्यूब और ये माइनस पांच एक्स क्यूब ये सजातीय हैं, तो चलिए इनको जोड़ और घटा लेते हैं। तो पंद्रह एक्स माइनस बड़ा ब्रैकेट आठ x cube plus three x square minus मझला ब्रैकेट, इसके अंदर जोड़ेंगे आठ एक्स स्क्वायर माइनस चार प्लस दो एक्स, ये सभी विजातीय हैं, सिर्फ यही दोनों जुड़ेंगे घटेंगे। तो ये प्लस एक है और ये माइनस पांच है, तो प्लस एक माइनस पांच बराबर होता है माइनस चार, माइनस चार एक्स क्यूब हो जाएगा, मझला ब्रैकेट बंद और माइनस दो एक्स बड़ा ब्रैकेट बंद। अब यहां माइनस से ब्रैकेट खोल करके हम मझला ब्रैकेट हटा देंगे, तो पंद्रह एक्स माइनस बड़ा ब्रैकेट आठ x cube plus three x square minus से ब्रैकेट खोलेंगे, सभी पदों के चिन्ह बदल जाएँगे तो हो जाएगा माइनस आठ एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस चार, ये हो जाएगा माइनस दो एक्स, ये हो जाएगा प्लस चार एक्स क्यूब। मझला ब्रैकेट खत्म हो चुका है और ये माइनस दो एक्स, बड़ा ब्रैकेट बंद। अब बड़ा ब्रैकेट हटाएँगे तो उसके पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो सजातीय है उनको जोड़ और घटा लेंगे। तो पंद्रह एक्स माइनस बड़ा ब्रैकेट, कहीं पे देखिए पहला पद यहाँ आठ एक्स क्यूब, एक्स क्यूब और कहीं पे है तो यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, आठ और चार बारह, तो बारह एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर वाले पद को ढूंढिए यहाँ पे और यहाँ पे और कहीं पे कहीं नहीं है, तो ये माइनस आठ है और ये प्लस तीन है, तो हो जाएगा माइनस आठ प्लस तीन बराबर माइनस पाँच एक्स स्क्वायर। अब एक्स वाले पद तो माइनस दो एक्स और माइनस दो एक्स हो जाएँगे माइनस चार एक्स। अब अचर पद को ढूंढिए तो प्लस चार यहाँ पे है, तो यहाँ सबको जब हमने जोड़ा और घटाया तो इतना आया। अब माइनस से ब्रैकेट खोल करके हम बड़े ब्रैकेट को हटा देंगे, तो पंद्रह एक्स माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे, सभी पदों के चिन्ह बदल जाएँगे, तो माइनस बारह एक्स क्यूब और ये हो जाएगा प्लस पांच एक्स स्क्वायर और ये माइनस है तो हो जाएगा प्लस चार एक्स और ये हो जाएगा माइनस चार। अब यहाँ लास्ट में जो सजातीय हैं उन्हें जोड़ेंगे और घटाएंगे, तो ये और ये दोनों सजातीय हैं, तो पहले क्यूब वाला पद लिखेंगे माइनस बारह एक्स क्यूब, स्क्वायर वाला पद प्लस पांच एक्स स्क्वायर। अब एक्स वाला पद तो ये और ये सजातीय हैं, पंद्रह और चार हो जाएंगे उन्नीस, तो प्लस उन्नीस एक्स, अचर पद है माइनस चार। तो इस प्रकार से यही उत्तर है। अब आइए अगला प्रश्न हल करते हैं। पांचवा प्रश्न है, दी गई आकृतियों का परिमाप ज्ञात कीजिए यदि a बराबर तीन और b बराबर दो। यहाँ पे आकृतियां दी गई हैं, ये वर्ग है, वर्ग की भुजा दी गई है दो ए प्लस एक सेंटीमीटर, ये आयत है, आयत की भुजाएँ दी गई हैं, लंबाई है three A minus B centimetre और चौड़ाई है चार ए माइनस तीन बी सेंटीमीटर। और ये त्रिभुज है, इसकी तीनों भुजाएँ दी गई हैं। ये वाली भुजा है दो ए माइनस बी सेंटीमीटर, ये वाली भुजा है ए प्लस बी सेंटीमीटर और ये वाली भुजा है three A minus B centimetre. हमें तीनों का परिमाप निकालना है। परिमाप का मतलब होता है सभी भुजाओं का योग। तो चलिए सबसे पहले हम वर्ग का परिमाप निकालते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है वर्ग की भुजा। वर्ग के लिए, वर्ग के लिए इसकी भुजा दी गई है, भुजा बराबर है दो ए प्लस एक सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम ए का मान रख करके इसकी लंबाई निकाल लेते हैं। तो दो गुणे ए, ए बराबर है तीन के, तो यहाँ लिखेंगे तीन प्लस एक, हल कर लेंगे, दो तिहाई छः, छः और एक सात, तो आ गया सात सेंटीमीटर। अब इसका परिमाप निकालेंगे तो सभी भुजाओं का योग करेंगे, या इसके लिए सूत्र होता है, वर्ग का परिमाप होता है परिमाप बराबर चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा, तो चार गुणे भुजा है सात सेंटीमीटर, तो हो जाएगा अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो इस तरह से वर्ग का परिमाप आया अट्ठाईस सेंटीमीटर। अब आइए आयत का परिमाप निकालते हैं। तो आयत के लिए, आयत के लिए आयत की लंबाई दी गई है, लंबाई है three A minus B centimetre, three A minus B centimetre. अब यहाँ पे हम ए और बी का मान रख करके लंबाई निकाल लेते हैं। तीन गुणे ए है तीन माइनस बी, बी है दो, तीन का गुणा तीन में होगा हो जाएगा नौ, नौ में से दो घटाएँगे आएगा सात, सात सेंटीमीटर। अब चौड़ाई निकालेंगे तो आयत की चौड़ाई दी गई है, आयत की चौड़ाई है चार ए माइनस तीन बी, चार ए माइनस तीन बी इतना सेंटीमीटर। यहाँ पे हम ए बी का मान रख करके चौड़ाई निकाल लेते हैं। तो चार गुणे ए, ए है तीन माइनस तीन गुणे बी, तो बी है दो, चार का गुणा तीन में करेंगे हो जाएगा बारह, माइनस तीन का गुणा दो में करेंगे हो जाएगा छः, बारह में से छः को घटाएंगे आ जाएगा छः सेंटीमीटर। तो इस तरह से आयत की लंबाई और चौड़ाई निकल चुकी है। अब इसका परिमाप निकालेंगे। परिमाप, आयत का परिमाप बराबर होता है दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, दो बार लंबाई और दो बार चौड़ाई। तो दो लंबाई है सात सेंटीमीटर प्लस चौड़ाई है छह सेंटीमीटर। ब्रैकेट के अंदर हल करेंगे, सात और छह तेरह, तेरह का गुणा दो में होगा तो हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस सेंटीमीटर। तो इस तरह से आयत का परिमाप आया छब्बीस सेंटीमीटर। अब आइए त्रिभुज का परिमाप निकालते हैं। तो त्रिभुज के लिए, त्रिभुज के लिए सबसे पहले हम इसकी तीनों भुजाएं ज्ञात करेंगे, उसके बाद में तीनों का योग कर देंगे। तो पहली भुजा, चलिए हम इसको पहली भुजा मान लेते हैं। पहली है दो ए माइनस बी सेंटीमीटर। यहाँ ए और बी का मान रख करके हम निकाल लेते हैं। तो दो गुणे तीन, ए है आपका तीन माइनस बी है आपका दो। यहाँ हल करेंगे, दो तिहाई छः, छः में से दो गए, आया चार सेंटीमीटर। चलिए दूसरी भुजा निकालते हैं। इसको हम दूसरी भुजा मान लेते हैं। तो दूसरी भुजा है थ्री ए माइनस बी इतना सेंटीमीटर। मान रखेंगे थ्री गुणे ए, ए है थ्री माइनस बी, बी है आपका दो। तो इस तरह से हो जाएगा तीन का गुणा तीन में नौ, नौ में से दो गए तो सात, सात सेंटीमीटर। अब तीसरी भुजा निकालते हैं। तो ये वाली तीसरी भुजा है ए प्लस बी इतना सेंटीमीटर। मान रखेंगे ए है तीन प्लस बी है दो, तो आ गया पांच सेंटीमीटर।
अब त्रिभुज का परिमाप, इसका जो परिमाप होगा वो तीनों भुजाओं का योग, तो एक भुजा है चार, दूसरी है सात और तीसरी है पांच। जोड़ेंगे चार और सात ग्यारह, ग्यारह पांच सोलह, सोलह मात्रक आएगा सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से यह प्रश्न समाप्त होता है। अब आइए अगला प्रश्न। छठवां प्रश्न है, यदि a बराबर माइनस चार, बी बराबर माइनस दो, सी बराबर माइनस एक, डी बराबर छह, तो c square minus d square बटे a plus b plus c का मान ज्ञात कीजिए। तो चलिए सबसे पहले जो दिया गया है उतार लेते हैं। A बराबर दिया गया है माइनस चार, बी बराबर दिया गया है माइनस दो, सी बराबर दिया गया है माइनस एक और डी बराबर दिया गया है छह। हमें मान ज्ञात करना है सी का स्क्वायर माइनस डी का स्क्वायर बटे a plus b plus c. चलिए यहाँ पे मान रखते हैं। सी का स्क्वायर, सी है माइनस एक, तो माइनस एक का स्क्वायर माइनस डी का स्क्वायर, डी है प्लस छः, तो छः का स्क्वायर बटे a plus b plus c, a है माइनस चार प्लस बी है माइनस दो प्लस सी है माइनस एक। अब यहां ऊपर हल करेंगे, माइनस एक का वर्ग करेंगे, माइनस एक गुणे माइनस एक तो हो जाएगा प्लस एक, माइनस ये वाला चिन्ह, छह का वर्ग करेंगे, छह गुणे छह हो जाएगा छत्तीस बटे माइनस चार माइनस दो और माइनस एक, सभी के चिन्ह एक समान हैं, सब आपस में जुड़ेंगे, तो चार दो छह एक सात हो जाएगा माइनस सात। अब एक में से छत्तीस को घटाएंगे तो यहां पे उत्तर आएगा माइनस पैंतीस। एक में से छत्तीस को घटाएंगे तो आएगा माइनस पैंतीस भागे माइनस सात। अब माइनस चिन्ह को माइनस से भाग करेंगे तो हो जाएगा प्लस पैंतीस को सात से भाग करेंगे तो आएगा पांच, माइनस पैंतीस को माइनस सात से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा प्लस पांच। यही आपका उत्तर है। सातवां प्रश्न है, यदि a बराबर सात ए स्क्वायर प्लस पांच ए बी माइनस नौ बी स्क्वायर, बी बराबर माइनस चार A square plus A B plus पांच बी स्क्वायर, सी बराबर है चार B square minus three A square minus छह ए बी, तो दिखाइए a plus b plus c बराबर जीरो। तो a plus b plus c, a plus b plus c बराबर हमें ज़ीरो लाके दिखाना है। तो ए की जगह पर ए का मान रखेंगे, ए बराबर है इतना के, तो ए की जगह पर हम वही लिखेंगे। तो ए बराबर है सात ए स्क्वायर प्लस पाँच ए बी माइनस नौ बी स्क्वायर। इसको ब्रैकेट में कर देते हैं क्योंकि ये ए के बराबर है। प्लस बी, बी आपका है माइनस चार A square plus A B plus पाँच बी स्क्वायर प्लस सी, तो सी बराबर है चार बी स्क्वायर, चार B square minus three A square minus छ ए बी। अब यहाँ पे हम ब्रैकेट हटा देते हैं, तो चलिएगा यहाँ ब्रैकेट वैसे हट जाएगा, इसके आगे कोई चिन्ह नहीं है, ना तो कोई संख्या है। सात ए स्क्वायर प्लस पाँच ए बी माइनस नौ बी स्क्वायर, यहाँ प्लस से ब्रैकेट खोलेंगे तो जो अंदर के पद हैं सबके चिन्ह वही रहेंगे, तो ये माइनस चार ए स्क्वायर और ये होगा प्लस ए बी और ये प्लस पाँच बी स्क्वायर। यहाँ प्लस से ब्रैकेट खोलेंगे तो सब वही उतर जाएंगे, प्लस चार B square minus three A square minus छ ए बी। अब जो सजातीय पद हैं वही जुड़ेंगे घटेंगे। सात ए स्क्वायर में से चार ए स्क्वायर निकल गया तो बचा तीन ए स्क्वायर, और फिर ये तीन ए स्क्वायर निकल गया तो इस तरह से जीरो हो गया। तो ये माइनस चार ए स्क्वायर और माइनस तीन ए स्क्वायर बराबर हो गया माइनस सात ए स्क्वायर, और इस प्लस सात ए स्क्वायर से कट गया। उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए प्लस पांच ए बी और प्लस एक ए बी हो गया छह ए बी, और इस माइनस छह ए बी से कट गया। माइनस नौ बी स्क्वायर है और यहाँ ये दोनों मिलकर के प्लस नौ बी स्क्वायर हो जाएंगे, तो ये दोनों मिलकर के इस माइनस नौ बी स्क्वायर से कट जाएंगे। तो इस प्रकार से क्या बचा, जीरो बचा। तो सिद्ध हो गया a plus B plus C बराबर जीरो, यही हमें दिखाना था। अब आइए अगला प्रश्न, आठवां प्रश्न है, सरल कीजिए। आठवां में दो प्रश्न है, पहला और ये दूसरा। तो चलिए यहाँ पे हल करते हैं। थ्री ए बी सी और कहीं पे A B C minus five A B C, तो तीन और माइनस पांच बराबर होगा माइनस दो, ये दोनों सजातीय हैं तो माइनस दो ए बी सी।
ये वाला और ये वाला सजातीय हैं, इसमें भी ए बी स्क्वायर और इसमें भी ए बी स्क्वायर। ये प्लस तीन है और ये माइनस दो है, तो प्लस तीन माइनस दो बराबर प्लस एक, एक दिखाया नहीं जाता है तो प्लस एक ए बी स्क्वायर, तो यही उत्तर है। अब आइए दूसरा वाला हल करते हैं। तो पांच एक्स स्क्वायर और कहीं पे एक्स स्क्वायर तो यहाँ पे है, तो पांच और तीन हो जाएगा आठ एक्स स्क्वायर में से नौ एक्स स्क्वायर घट जाएगा तो बचेगा माइनस एक। पांच तीन आठ, ये प्लस आठ हो गए, प्लस आठ और ये माइनस नौ तो बराबर होगा माइनस एक, एक दिखाया नहीं जाता तो माइनस एक्स स्क्वायर। अब एक्स वाई वाले पद यहाँ पे और एक यहाँ पे, ये प्लस पांच है और ये माइनस दो है तो हो जाएगा प्लस तीन एक्स वाई। तो इस प्रकार से ये उत्तर है। अब आइए अगला प्रश्न हल करते हैं। नौवां प्रश्न है, यदि a बराबर दो, b बराबर एक तथा c बराबर तीन तो दो ए प्लस चार बी माइनस सी का होल क्यूब का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें इसका मान ज्ञात करना है, तो चलिए इसे लिख लेते हैं। तो दो ए प्लस चार बी माइनस सी का होल क्यूब, जबकि a बराबर है दो के, b बराबर है एक के और c बराबर है तीन के। तो जहां पे a है वहां दो लिखेंगे, जहां b है वहां एक लिखेंगे और जहां c है वहां तीन लिखेंगे। तो चलिए हम मान रखते हैं। तो दो गुणे a, a है दो प्लस चार गुणे b, तो b है एक माइनस सी, c है तीन, इसका होल क्यूब। अब यहाँ ब्रैकेट के अंदर हल कर लेंगे, दो का गुणा दो में तो हो जाएगा चार प्लस चार गुणे एक बराबर चार माइनस तीन, इसका होल क्यूब। चार और चार जोड़ेंगे आठ, आठ में से तीन घटाएंगे तो हो जाएगा पांच। अब जब एक संख्या बची तो ब्रैकेट हट जाएगा, पांच की घात तीन, पांच तीन बार, पांच गुणे पांच गुणे पांच, पांच गुणे पांच पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। तो इस तरह से उत्तर आया एक सौ पच्चीस, यही आपका उत्तर है। अब आइए अगला प्रश्न हल करते हैं। दसवां प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। यहाँ दो समूह हैं, समूह ए और समूह बी। समूह ए के प्रश्नों को हमने उतार लिया है, इन्हें सरल करेंगे, उसके बाद समूह बी से इनका मिलान कर देंगे। तो चलिए हम एक एक करके हल करते हैं। पहला वाला है, पहला है x प्लस वाई एक ब्रैकेट में प्लस दूसरे ब्रैकेट में दो एक्स माइनस थ्री वाई।
हम ब्रैकेट हटाएँगे तो यहाँ आएगा x प्लस वाई और यहाँ प्लस से ब्रैकेट खोलेंगे तो प्लस दो एक्स माइनस थ्री वाई। अब जो सजातीय हैं उन्हें जोड़िए घटाइए, x और दो एक्स मिलकर के हो जाएँगे थ्री एक्स वाई और ये माइनस थ्री वाई है तो माइनस तीन और प्लस एक बराबर होगा माइनस दो, माइनस तीन में से ये एक घट जाएगा, आएगा माइनस दो वाई। तो जहाँ कहीं समूह बी में थ्री एक्स माइनस दो वाई हो उससे आप पहले का मिलान कर लीजिए। चलिए अब दूसरा वाला, x minus y minus bracket में x प्लस वाई। अब यहाँ हम ब्रैकेट हटाएँगे तो x माइनस वाई और माइनस से जब ब्रैकेट खोलेंगे तो हो जाएगा माइनस एक्स और ये हो जाएगा माइनस वाई। ये प्लस एक्स माइनस एक्स से कट गया, माइनस एक वाई और माइनस एक वाई मिल करके हो जाएँगे माइनस दो वाई। तो इस तरह से दूसरे का मिलान कहीं समूह बी में अगर माइनस दो वाई हो तो उससे कर लीजिए। अब चलिए तीसरा वाला हल करते हैं। तो तीसरा है एक्स स्क्वायर प्लस दो x y plus y square minus bracket में x square plus y square minus दो एक्स वाई। अब यहाँ हम माइनस से ब्रैकेट खोल देंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस दो x y plus y square minus से ब्रैकेट खोलेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस दो एक्स वाई। अब माइनस एक्स स्क्वायर से प्लस एक्स स्क्वायर कट गया, वाई स्क्वायर ये माइनस है और ये प्लस है कट गया, दो एक्स वाई ये प्लस है और ये भी प्लस है तो दोनों जुड़ जाएँगे, हो जाएगा चार एक्स वाई। तो जहाँ कहीं भी समूह बी में चार एक्स वाई हो उसका मिलान आप तीन से कर लेंगे। अब चलिए चौथा वाला, चौथा है दो ब्रेकर में x square plus y square minus bracket में x square minus y square. अब यहाँ हम ब्रैकेट खोलेंगे दो से तो हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर प्लस दो वाई स्क्वायर, यहाँ माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर और ये प्लस वाई स्क्वायर।
अब जो सजातीय हैं वो जुड़ेंगे घटेंगे। दो एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर निकल गया तो सिर्फ एक एक्स स्क्वायर बचा, दो वाई स्क्वायर और एक वाई स्क्वायर ये मिलकर के हो जाएंगे प्लस थ्री वाई स्क्वायर। तो समूह बी में जहां कहीं भी x square plus three y square हो उसका मिलान आप चौथे वाले से कर लेंगे। चलिए पांचवा वाला, three x square minus y square, ये एक ब्रैकेट में है, माइनस दो ब्रैकेट में x square plus y square बटे तीन। यहां हम ब्रैकेट हटाएंगे तो three x square minus y square minus दो से ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस दो एक्स स्क्वायर और यहां चिन्ह प्लस है तो माइनस हो जाएगा दो वाई स्क्वायर बटे तीन, यानी दो बटे तीन वाई स्क्वायर। अब जो सजातीय हैं वही जुड़ेंगे घटेंगे, तो तीन एक्स स्क्वायर और ये माइनस दो एक्स स्क्वायर, तो सिर्फ एक एक्स स्क्वायर बचेगा और माइनस एक वाई स्क्वायर और माइनस दो बटे तीन वाई स्क्वायर ये सजातीय हैं, तो माइनस एक और माइनस दो बटे तीन बराबर क्या होगा। चलिए यहाँ पे लासा ले लेते हैं, तीन आएगा, यहाँ तीन इक्यावन तीन हो जाएगा और ये माइनस दो तो आ जाएगा माइनस पाँच बटे तीन, माइनस पाँच बटे तीन, तो यहाँ हो जाएगा माइनस पाँच बटे तीन वाई स्क्वायर। अब जहां कहीं समूह बी में एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बटे तीन वाई स्क्वायर हो तो उसका मिलान आप पांचवें से कर लेंगे। तो इसी प्रकार से यह अभ्यास समाप्त होता है। मैं आशा करता हूं कि मेरा ये वीडियो आपके समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। कहते हैं जय हिंद, जय भारत।